Hello friends, welcome to WIT ABOVE PAR. तो देखिए मार्केट के अंदर क्या चल रहा है, अगर कोई मुझसे पूछे तो मैं क्लियरली एक ही शब्द में बोलूंगा, अनयूजुअल मूव। ये जो मूव इस वक्त मार्केट्स में आप देख रहे हैं, इसकी सस्टेनेबिलिटी इन लेवल्स के ऊपर थोड़ी सी डाउटफुल दिखाई देती है। प्रीवियस हिस्ट्री कहती है कि जब आरएसआई बहुत ही ज्यादा ओवरबॉट हो जाए, 70 के अबव निकल जाए, तो मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आना एक लाजमी सी बात हो जाती है। बट यहां पर तो आरएसआई की वैल्यू 83, 84 के आसपास पहुंच रही है, लेकिन फिर भी सस्टेनेबिलिटी है। तो या तो ये कहीं ना कहीं ट्रैप करने की कोशिश है रिटेलर्स को, और या फिर एटलीस्ट कल तक का इंतजार देखा जा रहा है कि कल थर्सडे को जो एक्सपायरी है वो एक हायर एंड पर हो, या फिर एटलीस्ट सुबह का जो ट्रेडिंग सेशन है वो एक बार 18,000 को टच करे एंड उसके बाद में कोई प्रॉफिट बुकिंग या सिग्निफिकेंट गिरावट वहां पर देखने को मिले, क्योंकि इतने दिन का जो लॉन्ग बिल्डअप है वो कहीं ना कहीं तो प्रॉफिट बुकिंग में कन्वर्ट होगा ही वीकली एक्सपायरी वालों के लिहाज से। एंड जिन लोगों ने शॉर्ट बना रखे हैं, पुट जबरदस्त बेच रखे हैं, वो भी अपने प्रॉफिट को बुक करेंगे। तो ऑल टुगेदर कल का दिन फिर वापस से एक कॉशियस भरा रहने वाला है। यहां पर इन डीप थॉट्स को जो समझता है वो तो हेजिंग करके चलेगा या स्टॉप लॉस लगा के चलेगा, लेकिन जो वाकई में इससे अनजान है, अ, बिल्कुल एक नया ट्रेडर है, वो यहाँ पर ट्रैप हो सकता है। तो मुझे लगता है कि अगर आप डेली मेरी वीडियोस देख रहे हैं तो फिर आपको ये चीज़ तो कम से कम पता ही होगी कि इस वक्त की जो मार्केट कंडीशंस हैं वो हम लोग एक तरीके से अनयूजुअल कह सकते हैं, ओवर स्ट्रेस्ड कंडीशंस है। एनीवेज हम तो ये चाहते हैं मार्केट ऊपर के डायरेक्शंस में जाए, लेकिन देखते हैं अब आगे का मूव कैसा रहता है। BAJAJ FINSERV, ये स्टॉक मैंने क्यों इस वीडियो में पहली, आज की पहली वीडियो में चूज किया है, क्योंकि इस स्टॉक ने आज 8% की शानदार तेजी दिखाई है, 8% ये ऊपर है। इनफैक्ट प्रीवियस अगर आप 7 ट्रेडिंग सेशंस की बात करें, इस वाले पर्टिकुलर ट्रेडिंग सेशन से लेके आज के हाई लेवल्स तक देखें तो ये स्टॉक ऑल टुगेदर 12 से 14% ऊपर हो गया है। बहुत जबरदस्त तेजी स्टॉक ने ऑलरेडी दिखा दी है। इस स्टॉक को ऑलरेडी मैं अभी इस वीक के अंदर, इनफैक्ट लास्ट वीक के अंदर कई बार कवर कर चुका हूं, ये आपको पता होगा, ठीक है ना। यहां पर स्टॉक स्प्लिट का अनाउंसमेंट और प्लस बोनस का जो अनाउंसमेंट आया था उसने इस स्टॉक के अंदर एक बहुत जबरदस्त अपराइज ला दिया था। लेकिन यहां पर समझने वाली बात क्या है, जो मैंने 8 अगस्त वाली वीडियो में भी आपको बताई थी, इस कैंडल के ऊपर, इस पर्टिकुलर कैंडल के ऊपर मैंने BAJAJ FINSERV की वीडियो बनाई थी और आपको बताया था क्या कि देखिए स्टॉक के अंदर एक बहुत बड़ा मूव आया है और इसका आरएसआई भी एक हायर लेवल्स पर है। तो अगर आप प्रॉफिट बुकिंग करना चाहें तो कर सकते हैं। और कारण मैंने क्या बताया था कि देखिए अगर मैं वॉल्यूम्स इसके ऊपर प्लेस करता हूं, ये वॉल्यूम्स आप देख रहे हैं, तो यहां पर मुझे क्या क्लियरली दिखाई दे रहा है कि इतने हायर, इतने अच्छे लेवल्स के बाद में भी यहां पर वॉल्यूम्स का एक बहुत जबरदस्त सपोर्ट है। और ये जो लोग हैं, जिन लोगों ने यहां पर वॉल्यूम्स क्रिएट किया है, ये जो इतने हाई बार्स आप देख रहे हैं, उनका काम एक्चुअली कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद में क्या होगा, वॉल्यूम अगर कम भी रहेंगे तो भी स्टॉक ऊपर की जर्नी चालू रखेगा। और आप देखिए इन तीन पर्टिकुलर सेशन के बाद में जब वॉल्यूम्स बहुत हाई थे, वॉल्यूम देखिए कितना सिग्निफिकेंटली डाउन हुए, या फिर एवरेज से अगर आप कंपेयर करेंगे तो बिल्कुल एवरेज है या एवरेज से डाउन हुए, लेकिन उसके बावजूद भी प्राइस नीचे नहीं आया, प्राइस ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया। इट मींस अब ये लोग प्ले नहीं कर रहे हैं, अब यहां पर रिटेलर्स प्ले कर रहे थे और अब आज के दिन वापस से एक बड़े हैवी वॉल्यूम्स के साथ में यहां पर अपराइज देखने को मिला है। देन अगेन हम लोग कह सकते हैं कि बड़े किसी ऑपरेटर या एचएनआई की पोजीशंस यहां पर डेवलप हुई हैं, लेकिन अब और भी ज्यादा खतरनाक लेवल पर यह स्टॉक पहुंच गया है। यहां से प्रॉफिट बुकिंग आना बहुत ज्यादा चांसेस बन जाते हैं। तो जो लोग आज पोजीशन डेवलप करके जा रहे हैं लॉन्ग साइड के अंदर और प्रॉफिट बुक नहीं कर रहे, उनके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। आप समझ पा रहे हैं बात को कि इतना जबरदस्त मूव आने के बाद में एक बार भी पुल बैक नीचे की तरफ आया नहीं है स्टॉक में, रेस्ट नहीं लिया स्टॉक ने, तो ये काफी ज्यादा शार्प गिरावट दिखा सकता है। अनाउंसमेंट हुआ है कि यहां पर बोनस एंड स्प्लिट, पहले स्प्लिट आएगा फिर बोनस दिया जाएगा। अभी तक जो डेट है वो सामने नहीं आई है, किस रिकॉर्ड डेट के बेसिस पर यह माना जाएगा, काफी ज्यादा लोग सवाल पूछ रहे हैं इसके बारे में। तो जब वो आएगी देखिए तब आपके सामने आ भी जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उसमें। लेकिन यहां पर इस स्टॉक के अंदर अगर आप रिसेंटली मूव बना के बैठे हैं तो आपको अपने स्टॉप लॉस को इंटैक्ट रखना चाहिए। लास्ट टाइम मैंने आपसे कहा था कि यहां पर इन लेवल्स के आसपास जो 14,800 के हैं वहां पर आपको स्टॉप लॉस प्लेस करना है, लेकिन ये स्टॉक यहां पर रुका नहीं और हायर मूव्स पर जाता हुआ नजर आया। तो मैं समझता हूं कि इस हिसाब से आज 16,000 के लेवल्स आपको स्टॉप लॉस की तरीके से देखने चाहिए अगर आप कंटिन्यू कर रहे हैं अपने इस पोजीशंस को और यहां से प्रॉफिट बुक नहीं करके जा रहे, तो आपको 16,000 पर स्टॉप लॉस लगा के रखना चाहिए। ठीक है, तो ये वॉल्यूम के हिसाब से हमने देखा है क्या सिचुएशन। अब मैं आपको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के हिसाब से भी दिखा देता हूं। 50 ईएमए एक बहुत अच्छी पोजीशन में है और 200 ईएमए को अगर ये गोल्डन क्रॉसओवर के तहत निकाल देता है आने वाले कुछ दिनों में, देन डेफिनेटली स्टॉक के अंदर और तेजी आपको देखने को मिल जाएगी, यानी कि और ऊपर की तरफ ये स्टॉक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन उसमें भी सिचुएशन क्या है कि देखिए अगर यहां पर जिस टाइप की प्रॉफिट बुकिंग अभी इंट्राडे दिखाई दे रही है, अगर यहां पर कोई सिग्निफिकेंट प्रॉफिट बुकिंग 16,000 तक आती है, देन ये 16,000 को क्रैक करने में हेसिटेट नहीं करेगा। आपको समझना क्या है इस चीज को लेके कि ट्वेंटी ऑफ अगस्त की एक्सपायरी है इस मंथ की सीरीज की, तो वहां तक ये स्टॉक डेफिनेटली हाई मोमेंटम में रह सकता है, मतलब ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त से पहले। लेकिन ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त की जो एक्सपायरी है वहां पर पोजीशन कट सकती है, वहां पर यह स्टॉक नीचे आ सकता है। तो फर्दर नई पोजीशंस बनाने को लेके मुझे ऐसा लगता है कि आपको अभी बचना चाहिए। अब हम इसके मेन इंपॉर्टेंट इंडिकेटर को देख लेते हैं जिसको आरएसआई कहा जाता है। तो आरएसआई के जो लेवल्स हैं ये आप देखिए, यहां पर आ रहे हैं अट्ठासी, बहुत ही ज्यादा ओवरबॉट हो चुका है ये स्टॉक, हाईली ओवरबॉट जोन में है एंड यही एक मेन कारण है जिसकी वजह से थोड़ा सा अलर्ट बेसिस पर आपको रहना चाहिए। अब जब इतने हाई लेवल पर आरएसआई आता है तो आरएसआई कूल ऑफ होता है, यानी कि आरएसआई नीचे की तरफ आता है। तो क्या हमेशा इसका मतलब ये होता है कि प्राइस भी नीचे की तरफ आएगा? ऐसा बिल्कुल नहीं है। आरएसआई कूल ऑफ होने का मतलब यह है कि जो रिलेटिव स्ट्रेंथ है, जो मोमेंटम है, वो कितना इंटेंसिटी के साथ में स्टॉक के अंदर बिल्डअप है। अब देखिए मोमेंटम अगर लूज होता है तो इट मींस ये नहीं है कि प्राइस नीचे ही गिरेगा, हो सकता है प्राइस इन कहीं लेवल पर आकर कंसोलिडेट होने लगे। तो मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत बड़ी गिरावट यहां पर देखने को मिलेगी, लेकिन ये भी जरूरी नहीं है कि यहां पर प्राइस ना गिरे। तो आरएसआई नीचे अगर गिरता है तो प्राइस नीचे गिर सकता है, इसके भी चांसेस होते हैं। इसलिए मैंने आपको बताया कि एक स्टॉप लॉस लगाना यहां पर जरूरी है एंड नई पोजीशंस बनाना, न्यू पोजीशंस यहां पर बिल्कुल भी नहीं बनानी चाहिए इस पर्टिकुलर चार्ट स्ट्रक्चर के हिसाब से जो यहां पर दिखाई दे रहा है। स्टॉक के अंदर एक पॉजिटिव प्राइस एक्शन बनना चाहिए, स्टॉक नीचे की तरफ कूल ऑफ होके आए एंड then फिर जब वापस ऊपर की तरफ जा रहा हो तो वहां पर एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हो जाए, देन हम लोग वहां पर बाय पोजीशंस बनाते हैं। तो इसको समझने के लिए प्राइस एक्शन समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, इसीलिए मैं समझता हूं कि आपको यहां पर इमीडिएट कोई पोजीशंस नहीं बनानी चाहिए। अब देखिए मैं आपको इसके स्टैट्स दिखाता हूं। BAJAJ FINSERV के अंदर इस वक्त अगर आप देखें सवा पांच सॉरी पौने छह परसेंट की तेजी दिखाई दे रही है, लेकिन अगर आज आप इसका डे हाई देखेंगे 17,141 का है, तो प्रीवियस क्लोज से इसको कैलकुलेट कीजिए तो साढ़े सात से आठ परसेंट की तेजी आपको दिखाई दे जाएगी, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी तेजी हो जाती है। इनफैक्ट और साढ़े तीन सौ रुपए अगर ऐड हो जाते तो यहां पर एक अपर प्राइस बैंड सर्किट भी आपको लगते हुए देखने को मिल सकता था, जो कि 17,500 के ऊपर है, ठीक है ना। लेकिन आज आप देखिए डिलीवरी क्वांटिटी केवल 20% है। ये चीज क्लियरली यहां पर बता रही है कि बहुत जल्दी आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। इनफैक्ट अभी भी आ, एक से डेढ़ घंटे का ट्रेडिंग सेशन बचा हुआ है, तो हो सकता है हमें चलते चलते significant profit booking at least 50% तक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाए, ये भी हम यहां पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो 19,325 का 52 वीक हाई है 19 अक्टूबर 2021 का, और ये स्टॉक धीरे धीरे उसको अप्रोच करने की कोशिश कर रहा है। तो टेक्निकली देखिए अगर हम लोग ये चीज देखें शॉर्ट टर्म के ट्रेडर्स के लिए तो ट्रेड अब बनती नहीं है इस स्टॉक के अंदर, जो सिचुएशन यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है। लेकिन फिर भी अगर यहाँ पर कोई पोजीशन आप बनाना चाहें तो वो बहुत ज्यादा हायर रिस्की एंड पर होगी एंड उसके लिए 16,000 का स्टॉप लॉस आपको डेफिनेटली लगाना चाहिए, अदरवाइज आपकी पोजीशंस रिस्क में आ सकती हैं। अब ये तो बात होगी क्या सिचुएशन है, किस तरीके की ऑल टुगेदर यहाँ पर पोजीशंस दिखाई दे रही हैं। एक और टेक्निकल एस्पेक्ट आपको समझना चाहिए कि स्टॉक ने अभी तक अपने previous swing high resistance level को, इन main swing high resistance level को ब्रेक नहीं किया है, ठीक है। तो यहां पर अगर हम लोग इसको मेजर करने की कोशिश करें तो हमारे पास में लेवल्स आ रहे हैं 17,500 के, 17,500 के लेवल पर एक रेजिस्टेंस है, ऑलरेडी स्टैब्लिश रेजिस्टेंस है। तो इस लेवल से टकराने के बाद में डेफिनेटली स्टॉक नीचे आएगा और अगली बाइंग पोजीशन जो बनेगी इसके बाद ही बनेगी जब ये रीटेस्ट करके इसको क्रॉस कर देगा। रीटेस्ट करके क्रॉस कर दे तब 17,500 के ऊपर यहां पर आपको बाय इनिशिएट करना है। एंड then उस कंडीशन में आपके जो टारगेट्स हैं वो देखिए प्रीवियस हिस्ट्री के हिसाब से मैं यहां पर आपको दिखाना चाहता हूं, वो आपके यहां पर रह सकते हैं। देखिए इस तरीके से 18,640 के, 18,600 के टारगेट्स उस कंडीशन में आपके हो सकते हैं जब आप बाय करेंगे किन लेवल्स पर, 17,500 प्लस के लेवल्स पर, और स्टॉप लॉस लगाएंगे इस ब्लू लाइन से ठीक नीचे, यानी कि हम लोग यहां पर स्टॉप लॉस लगा सकते हैं 17,250 के आसपास का, और इन लेवल से पोजीशन बाय करके हम लोग TARGET एक अच्छा खासा ले सकते हैं ऊपर की तरफ। तो अभी रिस्क टू रिवॉर्ड फेवरेबल नहीं है, रिस्क टू रिवॉर्ड फेवरेबल होगा 17,500 के ऊपर जब एक प्राइस एक्शन पॉजिटिव बनेगा। आई होप सारे टेक्निकल पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे कि किस टाइप से पोजीशंस आपको बनानी है एंड अभी फिलहाल के लिए आपको क्या करना है। तो मेरा तो सजेशन यही है कि अगर आप एक अच्छे खासे प्रॉफिट में बैठे तो अपने प्रॉफिट को बुक कीजिए, अगला मूव जब बनेगा, इनिशिएट होगा, देन आप उसके अंदर पोजीशन बना सकते हैं। और अगर आप बिल्कुल बैठे हैं कि मैं स्प्लिट और बोनस का फायदा लेना चाहता हूं, देन कोई दिक्कत नहीं, आप अपनी पोजीशंस को रिटेन रखिए। जब भी इसका बोनस एंड स्प्लिट आएगा देन डेफिनेटली आप लोगों को यहां पर फायदा होता हुआ दिखाई देगा। तो ये ऑल टुगेदर BAJAJ FINSERV का एक्सप्लेनेशन है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब भी करें, बराबर में दिया बेल आइकन भी जरूर दबाएं, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं हर दिन आपके लिए लेके आता रहता हूं। तो मैं मिलता हूं बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.